हे एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I am sure कि आप लोग जब बहुत ही अमेजिंग होंगे। I am sure कि आप में से बहुत सारे वर्किंग प्रोफेशनल है IT industry के अंदर और बहुत सारे ऐसे भी होंगे जो IT industry के अंदर अपना करियर बनाना चाहते हैं। लेकिन हमारे साथ जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम इश्यूज आते हैं वो हमारे पास प्रैक्टिस के लिए आते हैं, because हम जो है रियल एनवायरनमेंट में जो चीज़ों को, चाहे वो सर्वर्स हैं, कंप्यूटर्स हैं या फिर हमारे जो भी नेटवर्किंग स्विचेस वगैरह हैं, उन सबको जो है हम लोग फिजिकली सिर्फ तभी यूज़ कर सकते हैं जब उसके अंदर कोई इशू है या कोई नया इंस्टॉलेशन करना है। हमें बहुत लंबे लंबे समय तक जो है कोई भी इंस्टॉलेशन या कोई भी प्रैक्टिस करने के लिए इन्वायरमेंट वहाँ पे नहीं मिलता, इसीलिए हम लोग जो है यहाँ पे वर्चुअल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि किस तरह से आप VMware का इस्तेमाल करके आप इसके अंदर विंडोज़ सर्वर या फिर आपके windows कंप्यूटर्स या फिर इनके अंदर जो वर्चुअल स्विचेस होते हैं उनको कैसे क्रिएट कर सकते हैं, कौन सा स्विच आपको कहाँ पे किस कंडीशन के अंदर जो है वो इस्तेमाल करना है। तो ये सारी डिटेल आप लोगों को बताने वाला हूँ, तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो सबसे पहले you can see यहाँ पे आपको जो है create virtual, create new virtual machine आप यहाँ से भी सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे फाइल पे जाके न्यू वर्चुअल मशीन दोनों पे ही जैसा भी चाहें आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर आपके पास दो अलग-अलग ऑप्शंस आते हैं, पहला आता है आपका टिपिकल, दूसरा आता है आपका कस्टम। तो टिपिकल जो है वो आपका ज़्यादा सही नहीं है, मैं यहाँ पे बोलूँगा आपको कि आप कस्टम पे क्लिक करें और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करें। तो नेक्स्ट पे आपके पास जो भी आया इसको कुछ नहीं करना, आपको सीधा नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे। पहला जो है वो अगर आपके पास डीवीडी वगैरह उसके अंदर आपके पास आईएसओ इमेज है तो आप इसका ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो, या अगर आपके पास कंप्यूटर के अंदर आईएसओ इमेज डाउनलोडेड है तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर जो है कई बार हमारे पास आईएसओ इमेज आप तभी यहाँ पे सेलेक्ट करें जब आपके पास लाइसेंस वगैरह की रिक्वायरमेंट, जो आपके पास पहले से लाइसेंस वगैरह है। तो अभी यहाँ पे जो है हम लोग तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे that I will install the operating system later. तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है आप इसको नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको microsoft Windows और यहाँ पे आप क्या इंस्टॉल करना चाहते हो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो हम यह windows Server 2016 इंस्टॉल करेंगे और इसको नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर आपको जो है अपनी जो भी वर्चुअल मशीन है उसका नाम देना है, तो आप अभी मैं यहाँ पे यही नाम रहने देता हूँ। ये आपकी लोकेशन अगर आपको चेंज करनी है तो आप यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करके इसकी लोकेशन जो भी आपकी चाहिए आपको चेंज कर सकते हैं। रिकमेंडेड ये है कि आप इसको सी पे ना रखें, कई बार हमारा windows क्रैश हो जाता है तो ऐसे में आपका जो मेहनत करी है वो आपकी यहाँ पे ख़राब हो सकती है, इसीलिए आप इसको किसी दूसरे ड्राइव के अंदर रखें, सी पे ना रखें। इसके बाद आपको यहाँ पे सीधा नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको वो फर्मवेयर पूछ रहा है, तो दो तरह के, एक बायोस और एक यूईएफआई है। तो हम यहाँ पे बायोस को सेलेक्ट करते हैं और इस पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोसेसर और आपके कोर प्रोसेसर के पूछ रहा है, तो आप यहाँ पे वन वन कर दें।
और इसके बाद जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। तो आपको कितनी रैम एलोकेट करनी है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लें। तो जितनी ज़्यादा रैम आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट है। तो हमने यहाँ पे टू जी बी रैम जो है वो एलोकेट कर दी और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे नेट का इस्तेमाल करना है या फिर do not use the network connection, अभी हम इसी को सेलेक्ट करके आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे जो भी डिफ़ॉल्ट है सेटिंग्स उसके आगे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पर भी नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्रिएट न्यू वर्चुअल डिस्क, तो हम सीधा नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। और यहाँ पे आपको हार्ड डिस्क का साइज देना, तो आप यहाँ पे जो है 30 या 40 जो भी हार्ड डिस्क एलोकेट करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। Store virtual machine as a single file, तो यहाँ पे हम सिंगल या फिर मल्टीपल फाइल पे करना है तो आप यहाँ पे मल्टीपल फाइल पे भी कर सकते हैं। अभी हम सिंगल पे करके आगे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो ये आपकी एक जो फाइल है उसका नाम बता रहा है कि आपको कौन सी फाइल बनेगी। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर जाके सीधा आपको फिनिश पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जैसे आप फिनिश पे क्लिक करेंगे you can see आपकी मशीन जो है वो रेडी हो चुकी है। अगर इसके अंदर कोई भी पैरामीटर आपको लगता है आपको चेंज करना है तो आप यहाँ पे एडिट वर्चुअल मशीन पे जाके जो है आप जो भी चेंजेस करना चाहते हैं, चाहे वो रैम का है, चाहे प्रोसेसर है, चाहे आपका हार्ड डिस्क है, या फिर आपके पास आईएसओ इमेज। अभी तक हमने आईएसओ इमेज सेलेक्ट नहीं करी थी, तो मैं यहाँ पे जाकर जो है आईएसओ इमेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ। ब्राउज पे क्लिक करता हूँ, जहां पर भी मेरे पास आईएसओ इमेज पड़ी है उस लोकेशन पे चलते हैं और वहां से जाकर जो है हम आईएसओ इमेज को सेलेक्ट करेंगे। तो let me सी, ये मेरे पास आईएसओ इमेज पड़ी है, मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया और इसको ओके क्लिक कर देते हैं। अब हमने यहाँ पे मशीन को पावर ऑन करना है और जैसे you can see आपकी मशीन पावर ऑन हो चुकी है। तो ये आपकी फाइल्स को लोड कर रहा है और एक बार फाइल लोडिंग हो गई। अगर आपके पास में यहाँ पे ये windows का आइकन जो है आपको दिखाई दे रहा है तो which means you are all set. आपने कोई भी जो अभी कॉन्फ़िगरेशन करा उसके अंदर कहीं पे कोई इश्यूज नहीं है। तो अब जो है ये आपका इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुका है windows 2016 का सर्वर का। तो अब जो है हमें यहाँ पे जो भी ऑप्शंस आ रहे हैं यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, क्योंकि यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं करने होते हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, इंस्टॉल पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे सेटअप is starting, तो आपकी जो सेटअप है वो अब यहाँ पे स्टार्ट हो रही है। अब इसके बाद जो है आपको सीधा का सीधा जो भी आपके ऑप्शंस दो तीन ऑप्शन आएंगे बस उसको, उसके बाद आपका पूरा सर्वर जो है वो इंस्टॉलेशन वो आपकी कंप्लीट हो जाएगी। तो you can see आपके पास यहाँ पे ये आपके पास स्क्रीन आएगी, इसमें आप क्योंकि 180 डेज वाली मैंने यहाँ पे डाउनलोड करके रखी है, जो कि आप पे 180 डेज बहुत होते हैं। microsoft की एक बहुत ही खास बात यह है कि वो आपको फ्री में यूज करने के लिए दे देता है 180 दिन तक। सेकेंड ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं डेस्कटॉप एक्सपीरियंस, और इस पर नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। और जैसे हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपको एग्रीमेंट मांगेगा, आपको लाइसेंस एग्रीमेंट पे क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको कस्टम सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको न्यू पे क्लिक कर देना है। You can see आपकी windows फाइल जो है वो इंस्टॉलेशन जो है वो रेडी हो चुकी हैं और ये आपका कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद, क्योंकि ये थोड़ा सा टाइम लेगा तो टाइम लेगा, इसीलिए मैं अभी यहाँ पे जो है इसको पॉज करके रखूँगा। सो, एक बार जब आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, आपका सर्वर रीस्टार्ट होगा और फिर आपको कस्टमर सेटिंग पे आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो है अपना जो भी पासवर्ड है वो आपको एंटर करना है और री एंटर करना है और फिनिश पे क्लिक करना है। जब आप क्लिक कर देंगे आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी, का ऑल्ट कंट्रोल ऑप्शन आपको जो है यहाँ पे ऊपर मिल जाएगा। अब यहाँ पे करने के बाद आपने जो भी पासवर्ड डाला है वो आप यहाँ पे डाल के इसको एंटर करेंगे और जैसे ही आप यहाँ पे आप एंटर करेंगे तो आपकी प्रोफाइल जो है फॉर the first time आपकी बिल्कुल सेट हो जाएगी। और now you can see आपका windows 2016 सर्वर जो है वो आपका रेडी हो चुका है। सो, ये जो है आपका प्रोसेस है windows 2016 सर्वर को। इसी तरह से आप बाकी की मशीन भी इंस्टॉल करेंगे। सो, हमारा सर्वर का इंस्टॉलेशन तो हो गया। अब जो है यहाँ पर अडेप्टर्स जो हैं वो हमें असाइन करने हैं। तो अडेप्टर असाइन करने के लिए हमें जाना है यहाँ पे एडिट पे और वर्चुअल नेटवर्क एडिटर पे आपको क्लिक करना है। तो पहले कुछ ऐसी स्क्रीन दिखाई देगी, इसके ऊपर आपको एडमिन राइट चाहिए ताकि आप इसमें कुछ चेंजेस कर सकें। तो आप यहाँ पे चेंज सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो ये अगेन री इनिशियलाइज हो जाएगा। तो you can see आपके पास जो है यहाँ पे अडेप्टर्स बन गए हैं। तो यहाँ पे तीन तरह के अडेप्टर्स होते हैं, एक होता है आपका होस्ट ओनली, एक होता है आपका नेट और एक होता है यहाँ पे ब्रिज। सो बेसिकली जो आपका होस्ट ओनली जो है ये आपकी virtual machine to virtual machine ही अगर आप चाहते हैं कम्युनिकेशन हो तो आप यहाँ पे होस्ट ओनली को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि कोई भी ऐसी मशीन है जिसका आप आपकी जो जिस मशीन के ऊपर में आपका ये इंस्टॉलेशन हो रखा है, आपकी वर्चुअल मशीन आपकी फिजिकल मशीन से कम्युनिकेट कर पाए, जिसको हम लोग इंटरनल नेटवर्क भी बोल देते हैं, तो आप यहाँ पे नेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। बट यहाँ पे अभी चेंजेस इसलिए नहीं करने दे रहा because already ये आपका होस्ट ओनली में कॉन्फ़िगर्ड है। तो तीसरा होता है यहाँ पे ब्रिज। ब्रिज में जो है आपका अगर आपकी VM to VM communicate करवाना है तो भी आपका किया जा सकता है। अगर आपका जो है वीएम टू फिजिकल मशीन करवाना है तो भी किया जा सकता है, या फिर आपको वीएम से एक्सटर्नल यानी कि इंटरनेट एक्सेस करना है तो वो भी आपको ब्रिज के ज़रिए जो है एक्सेस किया जा सकता है। तो ये आपका तरीका होता है यहाँ पे नेटवर्क अडेप्टर्स को असाइन करने का। इसके बाद आपको यहाँ पे ओके करना, जो भी आपको अडेप्टर्स चाहिए जिस भी सीरीज में चाहिए वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इन नेटवर्क अडेप्टर्स को मशीन को असाइन कैसे करना है, मशीन को असाइन करने के लिए आपको यहाँ पे एडिट वर्चुअल मशीन सेटिंग पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं नेटवर्क अडेप्टर। नेटवर्क अडेप्टर पे अगर आप यहाँ पे होस्ट ओनली करते हैं तो ये आपका प्राइवेट आपका जो नेटवर्क अडेप्टर है यहाँ पे जो है उसके साथ में एसोसिएट हो जाएगा।
अगर आप यहाँ पे नेट करते हैं तो आपका जो physical virtual to physical machine पे कम्युनिकेट किया जा सकता है। और अगर आप यहाँ पे ब्रिज सेलेक्ट करते हैं देन इन दैट केस जो है आपकी वर्चुअल मशीन, फिजिकल मशीन और इंटरनेट एक्सेस जो है वर्चुअल मशीन के ऊपर में किया जा सकता है। तो ये तीन तरह के नेटवर्क अडेप्टर जो भी आपको चाहिए आप दे सकते हैं। सपोज कर लो आपने मल्टीपल नेटवर्क अडेप्टर्स बना रखे हैं, अपने अलग अलग आईपी सीरीज इस्तेमाल कर, कर रखी है, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, होस्ट ओनली पे जाकर या नेट पे जो भी आपने करना है यहाँ पे कस्टम पे क्लिक करके आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जो भी आपको चाहिए वो यहाँ से आप मैनुअली जो है सेलेक्ट करके उसको सेट कर सकते हैं। सो गाइज आई होप कि आप लोगों को जो है ये पूरा VMware के अंदर आप सर्वर का इंस्टॉलेशन कैसे करेंगे, प्लस आपके नेटवर्क अडेप्टर्स कितनी तरह के हैं, उनका क्या बेनिफिट्स है, कौन सा अडेप्टर कहाँ पे किस कंडीशन में आपका यूज़ करना चाहिए, ये आपको जो है समझ में आ गया होगा। सो आई होप कि आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हैं। अगर फिर भी आपका कोई डाउट रह गया है तो do let me know in the comment section below. So फिर मिलते हैं एक और ऐसी अमेजिंग वीडियो के साथ। Till then stay safe, good bye.